श्रद्धा जी का एक सवाल ले लेते हैं, काफी देर से बेचारी परेशान है, कह रही हैं कि सर मैंने B.Ed किया हुआ है, बट बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आगामी शिक्षक भर्ती में B.Ed शामिल नहीं होगा, बाहर हो जाएगा। इस बात को लेकर के काफी ज्यादा टेंशन में हूं सर, घर वाले फोर्स भी कर रहे हैं, इतने दिनों से जॉब नहीं लगी है, बताइए सर मैं क्या करूं, क्या सच में B.Ed बाहर हो जाएगा? देखिए काफी बड़ी आपने लाइन लिख दी है, बट मैंने इसको पढ़ा। अब मैं आपको देखो बताता हूँ इसकी रियलिटी क्या है। देखिए ये बात सही है कि B.Ed वाला जो मैटर है वो आपका कोर्ट में चल रहा है, ठीक है, कोर्ट में चल रहा है। अब बहुत सारी ऐसी जो भ्रमित बातें हैं वो सामने चल भी रही हैं कि हो सकता है कि B.Ed वाले बाहर हो जाएंगे, ठीक है, B.Ed वालों को ये हो जाएगा, B.Ed वालों को वो हो जाएगा। तो ऐसे में दिमाग में टेंशन आना एक स्वाभाविक बात है। मैं आपसे बस इतना कहना चाहता हूं कि आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि 2023 में आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिलेगी, 2024 में इलेक्शन है, ठीक है, 2024 में इलेक्शन है। रही बात B.Ed के बाहर होने की, तो देखो आपको अच्छी तरीके से पता होगा उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आपको ध्यान है, उसमें पहली बार B.Ed को मौका दिया गया था, ठीक है, उसमें B.Ed को मौका दिया गया था, जबकि पूरे के पूरे देश में कहीं भी B.Ed वालों को प्राइमरी में मौका नहीं दिया गया था। तो सरकार बहुत अच्छी तरीके से जानती थी कि ये वाला मैटर आगे चल करके कहीं ना कहीं फंस भी सकता है। तो देखिए सरकार ने शामिल किया है आपको, आप अपनी मर्जी से तो आए नहीं हो ना, तो आपने फॉर्म भर दिया था, उनहत्तर हजार वालों की बात कर रहा हूं, जो B.Ed वाले थे उन्होंने अपनी मर्जी से तो नहीं भर दिया कि नहीं यार हम तो प्राइमरी में ही भर के देखेंगे, ऐसा नहीं, सरकार ने भाई आपको एलिजिबल माना है तभी तो आप जो है ना B.Ed में उनहत्तर हजार में शामिल हुए हैं, ठीक है। तो देखो रही बात इस बार के डिसीजन की, ये माना कि ये वाले जो केस है वो अभी कोर्ट में चल रहा है, ठीक है। अब देखो कोर्ट कोई भी डिसीजन देता है दोनों पक्ष को ध्यान में रख करके देता है। तो अगर कोर्ट B.Ed वालों को बाहर इस बार इस बार जो B.Ed वाले शामिल होना चाहते हैं, अगर कोर्ट बाहर कर देता है तो कहीं ना कहीं भेदभाव नहीं हो जाएगा। बताओ आप, उनहत्तर हजार में B.Ed वाले अंदर जॉब कर रहे हैं, लगभग दो से ढाई साल हो गए हैं जॉब करते करते, और इस बार जो B.Ed वाले उन्हें बाहर कैसे कर दिया जाएगा? अगर बाहर होते तो ये वाले B.Ed वाले भी तो बाहर होते भाई, ये वाले तो बाहर हुए नहीं है ना होने वाले हैं। तो आप लोग टेंशन फ्री रहो, ठीक है, आप लोग टेंशन फ्री रहो, आप लोग जो है ना प्राइमरी में शामिल रहोगे। और रही बात किस तरीके से, देखिए एक चीज होती है ब्रिज कोर्स, आपने बहुत ज्यादा सुना होगा ब्रिज कोर्स करवाएंगे, ब्रिज कोर्स करवाएंगे। तो सरकार सारी चीजें अपनी तरह से मैनेज करेगी कि उसको आखिरकार अगर उनको B.Ed वालों को शामिल करना है तो क्या-क्या तरीके हैं, किस तरीके से शामिल कर सकते हैं, वो सारी चीजें आप लोगों को वक्त आने पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। और अभी ये जो केस है वो आपका कोर्ट में है, अभी इसका फाइनल डिसीजन नहीं आया है। तो जितने भी लोग ये बात बोलते हैं, देखिए ये सारे के सारे लोग जो है ना आपके दिमाग में टेंशन बिठाने के लिए बातें बोलते हैं कि B.Ed वालों को ऐसा बोलेंगे तो B.Ed की जो तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी करना बंद कर देंगे, ठीक है। मैं आपसे ये कहता हूं कि आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखो और आने वाले समय पर सारी चीजें छोड़ दो, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, अभी आप जो है ना इस बात को लेकर के परेशान, सर B.Ed शामिल होगा कि नहीं, आप पढ़ाई कर नहीं रहे हो और अचानक से क्या होता है B.Ed वाले शामिल तो होंगे ही और वही आ गया, और फिर जब समय कम रह जाएगा तब आप तैयारी करना स्टार्ट करो, तो ऐसे में क्या फायदा है? ऐसे में तो भाई घाटा ही घाटा है ना। आपने जब वक्त है तब तैयारी करी नहीं, ये सोचने में बिता दिया वक्त कि मेरा होगा कि नहीं होगा, तो फाइनल अगर सिलेक्शन लेना है तो अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। ये सारी चीजें आप छोड़ दो भगवान भरोसे, ठीक है। B.Ed कहीं नहीं जा रहा है, B.Ed प्राइमरी में शामिल रहेगा, ठीक है। तो आप बेफिक्र होकर के तैयारी करो बस।